फोन की तरह मैसेज सेंड और रिसीव करने वाला एक छोटा सा डिवाइस बम कैसे बन सकता है? ये सवाल Lebanon Syria पर हुए एक साथ सैकड़ों पेजर बम धमाके वाले विस्फोट के बाद उठ रहे हैं। जब दोपहर के वक्त कहीं सब्जी की दुकान के पास तो किसी की जेब में और किसी के हाथ में ही ये पेजर बम फट गया। घंटे भर तक एक के बाद एक विस्फोट जैसे धमाके होते रहे, मानो कोई गोली मार रहा हो। लेकिन ये पेजर बम आखिर कैसे बने? ये कहानी कहां से शुरू हुई? छह महीने पहले शुरू हुई। कथित तौर पर मोसाद के इस कारनामे के लिए पेजर को खास तरह से तैयार किया गया था, लेकिन कैसे, कब और क्यों, इन सभी सवालों के जवाब आपको हम देंगे इस वीडियो में। आखिर तक बने रहें हमारे साथ। इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद ने छह महीने पहले ही खुफिया ऑपरेशन की तैयारी शुरू कर दी थी। इजराइल ने हिजबुल्लाह के खिलाफ मोसाद के खुफिया ऑपरेशन के तहत इन पेजर में विस्फोटक फिट कर दिए थे। न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट कहती है कि हिजबुल्लाह ने ताइवान की गोल्ड अपोलो नाम की एक कंपनी को लगभग 3000 पेजर का ऑर्डर दिया था, लेकिन इन पेजर के Lebanon पहुंचने से पहले ही इनमें छेड़छाड़ कर दी गई। इन पेजर को इस साल अप्रैल से मई के बीच में ताइवान से Lebanon भेजा गया था। इससे लगता है कि इस हमले की साजिश को कई महीनों पहले ही अंजाम दिया गया था। कुछ रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि अमेरिकी अधिकारियों ने दावा किया है कि ये पेजर ताइवान की कंपनी के A P nine two four model के थे। पेजर की जो खेप ताइवान से Lebanon भेजी गई थी, उनमें हर पेजर पर एक से दो औंस का विस्फोटक लगा दिया गया था। इस विस्फोटक को पेजर में लगी बैटरी के बगल में लगाया गया था और दोपहर के वक्त आदेश के मुताबिक पेजर में लगे इस विस्फोटक को एक्टिवेट कर दिया गया और फिर धमाके पे धमाके होते चले गए। विदेशी मीडिया में आ रही खबरों के मुताबिक हिजबुल्लाह के पेजर के अंदर PETN फिट किया गया था। ये एक तरह का खास विस्फोटक है जिसे पेजर की बैटरीज पर या उसके आसपास लगा दिया गया। इन pagers में बैटरी के तापमान को बढ़ाकर विस्फोट किया गया है। इस विस्फोटक का वजन 20 ग्राम से भी कम था। गौर करने वाली बात तो ये है कि इजराइल ने 1996 में हमास नेता याया को भी मारने के लिए, उसकी हत्या के लिए उनके फोन में 15 ग्राम आरडीएक्स विस्फोटक प्लांट किया था। इस डिवाइस में उस वक्त विस्फोट हुआ था जब उन्होंने अपने पिता को फोन किया।
ऐसा ही हमला अब जब Lebanon और Syria पर हुआ है तो इसके पीछे इजराइल का हाथ ही बताया जा रहा है। फिलहाल इस हमले के बाद 11 लोगों की मौत हो चुकी है, 3000 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। अभी पुख्ता आंकड़े भी आना बाकी है, मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही।